सी स्टेनो 2023 में अभी एग्जाम में वन वीक बचा हुआ है। इस वन वीक में हम क्या क्या करें, ठीक है, ये मैं पूरा बताऊंगा। देखो देखो सबसे पहले क्या होता है कि अगर मैं बात करूँ सिनोनिम्स एंटोनिम्स की, तो सिनोनिम्स एंटोनिम्स के लिए अगर आपके पास ब्लैक बुक है, ठीक है, तो उसको पूरा अभी तक आपने जो भी याद किया होगा तो उसको रिवीजन मार लो, पूरा रिवीजन मार लो। दूसरा, अगर आपके पास पैरामाउंट की बुक है, ठीक है, नीतू सिंह वाली है, ठीक है, या इसके अलावा आपका जो अभी रिसेंट में चल रही है, क्या है यार, जिसमें कंपाइलेशन पूरा प्रीवियस ईयर का दिया होता है, ब्लू ब्लू बुक होती है, मुझे ध्यान नहीं आ रहा उसका नाम, ठीक है, तो वो ले लेना। तो जो भी बुक आपके पास हो जिसमें प्रीवियस ईयर के सारे दिए गए हों, वो पूरा वोकैब जो है वो आपको पूरी ये पूरा वन वीक में पूरा रट लेना है, क्योंकि वो कैब कहाँ से क्या आ जाए पता नहीं है और वो ज़रूरी है, ठीक है। अब दूसरा बात करते हैं हम एंटोनिम, सिनोनिम्स और डायरेक्ट इनडायरेक्ट की। देखो दोनों में क्या करना है आपको, सॉरी एक्टिव पैसिव और डायरेक्ट इनडायरेक्ट, एंटोनिम सिनोनिम्स हमने बता दिया, एक्टिव पैसिव और डायरेक्ट इनडायरेक्ट में देखो भैया बीस आते हैं, दस एक्टिव पैसिव आते हैं और दस डायरेक्ट इनडायरेक्ट आते हैं। इसके लिए क्या करना है कि प्रीवियस ईयर में जो भी आपके क्वेश्चंस आपके आए होते हैं इन दोनों से रिलेटेड, उनको क्या करना है, सॉल्व करना है, ठीक है, ये ध्यान में रखना है। और मॉक टेस्ट में जो जो क्वेश्चंस आपने गलत किए हैं उनका एक बार क्या करना है, रिवीजन करना है। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है, ठीक है, उनका क्या करना है, रिवीजन करना है, ठीक है। इसके बाद फिर हम बात करते हैं आपका एरर्स का। तो एरर्स में आपके पास नोट्स होंगे, नहीं तो आप बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट आप मेरा और आप कॉमन एरर से हो गया, या नीतू सिंह वाली बुक से आपका हो गया, ठीक है, या कोई भी आपकी बुक हो, उससे मेन मेन जो कॉन्सेप्ट आपके हैं वो आपको क्या करने हैं, रिवाइज करने हैं, क्योंकि ऑलरेडी एरर्स की जो प्रैक्टिस है, ठीक है, वो जो प्रैक्टिस है वो आपने कर ही ली होगी, ठीक है। अब ये आपके हो गए तीन चीज़ें। चौथी चीज़ क्या करनी है कि अभी इस बीच में, ठीक है, आपको कंप्रहेंशन, ठीक है, और क्लोज टेस्ट जो है वो प्रीवियस ईयर के सॉल्व करने हैं, जो कि आपको बुक, बहुत सी बुक मार्केट में आती है वो ले लेना, ठीक है, इनको आपको क्या करना है, सॉल्व करना है, ठीक है। और मॉक टेस्ट तो आप लगा ही रहे होगे, तो मॉक टेस्ट में आपको एनालिसिस ये करना है कि कौन सा टॉपिक जो है वो आपका ऐसा है जहां पर आप जो अपनी गलती है वो आप कर रहे हो, ठीक है, वो जो टॉपिक है उसको क्या करना है, बार बार उसको रिवाइज करना है, ठीक है, क्योंकि वो आपके लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो इतना जो चीज़ें हैं, ठीक है, वो आपको अभी इस वन वीक में करनी है। वन वीक में अगर आप सोचो कि काम ज़्यादा है तो ये ध्यान में रखना कि वन वीक जो आपके पास बचा हुआ है ये आपका क्रूशियल समय है। अभी तक जो आपने किया, जितना पढ़ा ठीक है, लेकिन इस वन वीक में मेजर जो आपका जो टाइम है वो आपका पढ़ने में होना चाहिए। अगर आप चाहते हो Final Selection कि भैया SSC Steno 2023 में हमारा Final Selection हो जाए, तो आपको यहाँ पे लाना ही लाना पड़ेगा। ये चीज़ आप दिमाग में रखो। और जो लोग ये सोच रहे हैं कि भैया मॉक टेस्ट में मेरे कम मार्क्स आ रहे हैं, तो ये ध्यान रखो कि मॉक टेस्ट में आपके जो मार्क्स हैं, ठीक है, कम भले आ रहे हो, लेकिन अगर इस वन वीक में आप अगर पढ़ रहे हो तो हो सकता है कि आप फाइनली कोई ना कोई डिपार्टमेंट आपको फाइनली मिल सकता है, क्योंकि इस वन वीक में हो सकता है कि आपके मार्क्स जो है, पेपर अगर आपके लेवल का आ गया तो हो सकता है कि आपके मार्क्स इंक्रीज कर जाए। हाँ, अब उन लोगों के लिए चीज़ें मैं कह रहा हूँ जिनके मार्क्स जो हैं, ठीक है, वो थोड़े कम आ रहे हैं। ऐसा नहीं कि नहीं है कि पता चले कि आपका 200 में 70 मार्क्स आ रहे हैं तो आप सोचो कि नहीं आ, हो जाएगा, ऐसा नहीं है। जिसके 200 में 125 आ रहे हैं, 120 आ रहे हैं, उनके लिए ये चीज़ बता, बता रहा हूँ मैं, ठीक है। बाकी जो भी अपडेट रहेगी यहाँ पे मैं देता रहूँगा, जो भी चीज़ें आप पूछ सकते हो कमेंट।